हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल डिफेंस अफेयर्स पर। दोस्तों, हाल ही में डिफेंस के एक्सपोर्ट को लेकर काफी अच्छी न्यूज मिली है, जिसे सुनकर हम जैसे लोग जो इंडिया के डिफेंस में अपना इंटरेस्ट दिखाते हैं वे बहुत खुश हो जाएंगे। वेल दोस्तों, तो बात यह है कि हाल ही में हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने यह बताया है कि इंडिया का defence export इस साल के पहले छह महीनों में आठ हजार करोड़ रुपए के मार्क तक पहुंच चुका है और पॉसिबिलिटी ये है कि इंडिया का defence export इस साल के आखिर तक पिछले साल के माइलस्टोन को भी क्रॉस कर सकता है, जो तेरह हजार करोड़ रुपए का है। देखा जाए तो हाल ही में defence expo 2022 का कर्टेन राइजर इवेंट गुजरात के गांधीनगर में कंडक्ट किया गया था, जिसमें डिफेंस मिनिस्टर ने यह बताया है कि इंडिया ने डिफेंस के एक्सपोर्ट को 2025 तक पैंतीस हजार करोड़ रुपए तक का टारगेट रखा है। उन्होंने साथ में ये भी बताया कि 2014 से पहले इंडिया का एक्सपोर्ट केवल 900 से 1300 करोड़ रुपए के बीच में ही रहता था, पर 2021 और 22 के फिजिकल ईयर में इंडिया के defence export ने तेरह हजार करोड़ रुपए के मार्क को भी क्रॉस कर दिया है, जो कि 2014 के फिगर से आठ गुना ज्यादा है। अगर हम देखें तो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन ने रिसेंटली ही ये बताया है कि इस साल करीब 50 private sector defence Indian companies ने कई देशों को अपने डिफेंस इक्विपमेंट्स और टेक्नोलॉजी भेजी है, जिसमें Italy, Sri Lanka, Russia, Maldives, Mauritius, Nepal, France, Egypt, Israel, Bhutan, UAE, Saudi Arab, Ethiopia, Philippines, Poland, Spain और चिली जैसे देश शामिल है। इंडिया में defence export की शुरुआत को देखें तो इसमें सबसे बड़ा contribution Indo Russian joint venture BrahMos aerospace का है, जिसने अपने पहले एक्सपोर्ट डील को इस साल 375 मिलियन डॉलर्स पर कंक्लूड किया है और इंडिया ने अपने ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को फिलीपींस को भेजा था। इस जॉइंट वेंचर ने इसके अलावा 2025 तक 5 बिलियन डॉलर्स के ऑर्डर्स भी रिसीव कर लिए हैं, जिनमें जॉइंट वेंचर इंडोनेशिया, मलेशिया और वियतनाम को अपने मिसाइल्स एक्सपोर्ट करेगी। ब्रह्मोस मिसाइल के अलावा पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडिया ने अपना पहला indigenously manufactured Pinaka rocket launcher किसी देश को सप्लाई किया है। Pinaka rocket launcher solar industries ने मैन्युफैक्चर किया था, जिसे इंडिया आर्मेनिया को एक एक्सपोर्ट करता है और ये एक्सपोर्ट डील आने वाले दो सालों में पूरी तरह से कंप्लीट कर दी जाएगी, जिसकी वर्थ 2000 करोड़ रुपीस की है। इसके अलावा अपने डिफेंस की एक्सपोर्ट में और ज्यादा कंट्रीब्यूट करने के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने भी मेजर रोल निभाया है, जिसमें गवर्नमेंट ने मॉरिशस के साथ भी एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है और इस कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग इंडियन गवर्नमेंट अपने advance light combat helicopter M K three को मॉरिशस पुलिस फोर्स को सप्लाई करेगी। वेल, देखा जाए तो ये एक शुरुआत ही है और इंडिया ने इन सब वेपन के अलावा high speed guard boat, weapons locating radar और ऐसे ही कई सारे इक्विपमेंट्स भी कई देशों को सप्लाई किए हैं, जिनकी वजह से डिफेंस के एक्सपोर्ट में अपने माइलस्टोन को अचीव किया है। तो दोस्तों, आपका क्या कहना है इस बारे में हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।